आज हम अखरोट की गिरी से एक नई मिठाई बनाएंगे जो खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। उसके लिए हमें इन सामानों की ज़रूरत पड़ेगी। एक कटोरी अखरोट की गिरी, एक कटोरी चीनी, दो चम्मच coco powder, तीन चम्मच मलाई। हम इनको अलग-अलग भी पीस सकते हैं और एक जगह भी पीस सकते हैं। अब हम मिक्सी जार में अखरोट की गिरी डालेंगे, चीनी डालेंगे और coco powder डालकर उसको पीस लेंगे। पीसने के बाद हम उसमें मलाई डालेंगे और एक बार और पीस लेंगे। हमने सभी चीज़ मिक्सी जार में डाल ली है। अब हम उनको पीस लेंगे। इसको हमने पीस लिया है। अब हम इसमें तीन चम्मच मलाई या cream डाल लेंगे। अगर ज़रूरत पड़ी तो आप थोड़ा और डाल लीजिएगा। हमने एक अच्छा पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसको हाथों से मसल कर मुलायम कर लेंगे। इस तरह से हम इसको सॉफ्ट कर लिया है और अब हम इसके गोल गोल लोइयाँ बना लेंगे। लोइयाँ हम एक ही बराबर बनाएंगे जिससे मिठाई का आकार एक ही तरह का हो। हमने सभी लोइयाँ बनाकर तैयार कर ली हैं। अब हम एक लोई लेंगे, उसको लड्डू की तरह गोल गोल बनाएंगे और फिर थोड़ा सा दबाकर उसके किनारों को ऐसे घुमाकर गोल कर लेंगे। इस तरह से मिठाई बनाकर हम प्लेट में रख लेंगे। अब हम दूसरी बनाएंगे। दूसरी भी हम इसी तरह से गोल गोल करेंगे और किनारों से ऐसे गोलाई से उसको कर लेंगे। हमें अखरोट का डेली सेवन करना चाहिए, ये हमारे लिए फ़ायदे की चीज़ है। अब हम इसी तरह से सब बना लेंगे। अगर आपको मेरी ये मिठाई पसंद आए, like करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो subscribe करें। आप पूरा वीडियो देखें जिससे आप कोई चीज़ मिस न हो जाए। आप इसे बनाकर ज़रूर देखिए, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। सभी इसको पसंद करते हैं, बच्चे भी इसको पसंद करते हैं। अब हमने इसी तरह से इस मिठाई को बना लिया है।
अब हम इसको पूरा बनाकर इसके ऊपर अखरोट की गिरी रखकर उंगलियों से दबा देंगे, जिससे ये देखने में बहुत ही सुंदर लगेगी। हमने सभी को बनाकर इनको तैयार कर लिया है। सभी बनकर तैयार हो गई हैं। अब हम इन पर एक अखरोट की गिरी रखकर उंगली से दबा देंगे। सभी को हम अखरोट की गिरी से सजा देंगे। इस तरह से रखेंगे और उंगली से दबा देंगे, जिससे इसका आकार भी अच्छा हो जाएगा। हमने सभी पर रखकर इसको इस तरह से दबा लिया है और ये बनकर तैयार हो जाएगी। फिर हम इसको सर्व करेंगे। ये भी मिठाई बिना गैस जलाए हम बनाएंगे। इसमें गैस जलाने का भी झंझट नहीं होता, ये बिना गैस जलाए ही बनकर तैयार हो जाती है। अब हमारी मिठाई बनकर तैयार हो गई है। ये देखने में भी सुंदर लगती है और खाने में भी अच्छी लगती है और कई रोगों में ये फ़ायदा करती है। अब हम इसको सर्व करेंगे। Akhrot ki mithai बनकर तैयार हो गई है।